Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग सॉल्व करेंगे Brain Teasers के क्वेश्चंस को। तो फर्स्ट क्वेश्चन है टिक द करेक्ट ऑप्शन। तो करेक्ट ऑप्शन को टिक करना है। कहता है the number of diagonals a pentagon has. तो पेंटागोन हम लोग किसको कहते हैं ना, जिसमें फाइव साइड्स होते हैं, ओके, उस क्लोज फिगर को हम लोग पेंटागोन कहते हैं। तो मैं यहाँ पे एक पेंटागोन बना लिया हूँ और इसके डायगोनल्स को भी मैं ड्रॉ कर लिया हूँ, ओके। तो अभी काउंट करते हैं। देखिए हो गया, ये हो गया पहला, एक ले लीजिए, इधर से दूसरा दो हो गया, से तीसरा तीन हो गया, इधर से फोर, इधर से फाइव, ओके। तो कितने हो गए, फाइव। तो ये five is the correct answer, okay. चलिए सेकेंड क्वेश्चन की बात करते हैं। A parallelogram having its adjacent sides equal is a. तो वो पैरेललोग्राम जिसके एडजेसेंट साइड्स इक्वल हो वो क्या होगा। तो देखिए, तो मैं यहाँ पे एक पैरेललोग्राम बना लिया हूँ, ओके। अब देखिए इसके एडजेसेंट साइड्स इक्वल हैं, तो आप देखिए ये साइड जो है ना, इसके जस्ट एडजेसेंट कौन सा होगा। एडजेसेंट साइड मतलब होता है जस्ट उसके बगल में। तो ये जो साइड है ये दोनों इक्वल हो जाएंगे। तो अभी आप बताइए कि आप जानते हैं कि पैरेललोग्राम का जो ऑपोजिट साइड होता है वो इक्वल होता है, ओके। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये आपका इक्वल है। अब मैं इसको ले लेता हूँ, इसका कुछ नाम आप दे दीजिए। तो चलिए मैं इसका नाम दे देता हूँ बी ई एस टी, हो गया। अब देखिए ये है मेरा बी टी और ये है मेरा ए सी, अभी दोनों इक्वल होंगे, है ना। और इधर देखिए बी ई और टी एस भी इक्वल होगा, क्यों, ऑपोजिट साइड्स इक्वल होते हैं पैरेललोग्राम के। अब यहाँ पे एडजेसेंट साइड भी इक्वल है, तो अभी ये साइड और ये साइड इक्वल हो जाएगा, तो इसका मतलब ये साइड और ये साइड भी इक्वल हो जाएगा। इसका मतलब हो गया कि सभी साइड्स इक्वल हो गए, ऑल साइड्स आर इक्वल। तो आज ऐसा कंडीशन किस में होता है, ट्रेपीजियम में, रोम्बस में, ट्रायंगल में, रेक्टेंगल में। तो ऐसा कंडीशन होता है ना रोम्बस में, ओके। तो ये सेकंड नंबर का ऑप्शन क्या हो गया, करेक्ट हो गया। से नेक्स्ट क्वेश्चन है a seven sided polygon is called, जिसमें सेवन साइड हो उसको हम क्या बोलेंगे, तो उसको हम बोलेंगे हेप्टागोन। हेक्सागोन होता है सिक्स, ओके, ऑक्टागोन होता है एट साइड्स, और पेंटागोन में फाइव हो रहा है आप जान रहे हैं, और हेप्टागोन में हो गया सेवन। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया, सेवन, फोर्थ नंबर का, समझ गए। नेक्स्ट आगे हम देखते हैं, आ, कहता है रेगुलर पॉलीगॉन्स। तो ये रेगुलर पॉलीगॉन्स आर, ओके. तो रेगुलर पॉलीगॉन्स हम किसको कहते हैं ये हम लोग को जानना पड़ेगा। तो रेगुलर पॉलीगॉन्स हम उसको कहेंगे ना जिसके सभी साइड्स इक्वल होंगे और एंगल्स भी इक्वल होंगे। जैसे यहाँ पे देखिए ये अपना जो फिगर है बी ई एस टी, ये आपका एक रोम्बस है, इसमें सारे साइड्स इक्वल हैं बट इसके एंगल्स इक्वल नहीं हैं। ओके, इसलिए रेगुलर पॉलीगॉन नहीं होगा। अब यहाँ पे स्क्वायर की बात करेंगे तो स्क्वायर के देखिए सारे साइड्स इक्वल होते हैं, ओके, और एंगल्स भी इक्वल होते हैं, है ना। तो ये दोनों कंडीशन फॉलो करना चाहिए, तभी वो आपका एक रेगुलर पॉलीगॉन होगा। ओके, समझ गए। तो अब यहाँ पे आइए, ऑप्शन हमारे पास है regular polygons are equi angular only, क्या केवल एंगल्स इक्वल होते हैं, या फिर इक्विलैटरल ओनली, केवल साइड्स इक्वल होते हैं, या फिर इक्वी एंगुलर या फिर और इक्विलैटरल दोनों। जी, तो ये दोनों आने की थर्ड नंबर ऑप्शन अपना करेक्ट है। ओके, और ये तो नन ऑफ दिस नहीं होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। कहता है which of the which of the given polygons have equal diagonals. कौन से पॉलीगॉन है जिसका डायगोनल इक्वल होता है? स्क्वायर, रोम्बस, पैरेललोग्राम, ट्राइपीजियम। तो ट्राइपीजियम का डायगोनल, यहाँ पे स्क्वायर का डायगोनल इक्वल होता है। यहाँ कह दिया ना which of the which of the given polygons have equal diagonals, diagonals equal हो। तो ये देखिए स्क्वायर, स्क्वायर के डायगोनल्स क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। ओके, ये हम लोग जान रहे हैं। तो अपना ना यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया? करेक्ट आंसर हो गया फर्स्ट, है ना, क्योंकि पैरेललोग्राम के डायगोनल्स इक्वल नहीं होते, आप देख सकते हैं, आपको छोटा बड़ा दिख रहा होगा। ये भी आपका रोम्बस है, इसका भी डायगोनल्स इक्वल नहीं है। और अपना ट्रैपिजियम है, ट्रैपिजियम का तो आ, ये साइड्स है ना आमने सामने का पैरेलल तो हो जाएगा, बट इसका डायगोनल इक्वल नहीं होगा, आप देख लीजिए, है ना, एक डायगोनल आपका बड़ा हो जाएगा और दूसरा आपका छोटा हो जाएगा। ओके, तो ये है ना अपना क्या है, ट्राइपेजियम, ट्राइपेजियम का डायगोनल इक्वल नहीं हो सकता है। तो ये हम लोग समझ गए। हालांकि कंडीशन है कि वैसा कंडीशन आएगा कि ये जो साइड्स हैं आपके अन नॉन पैरेलल साइड्स अगर इक्वल हो जाते हैं तो उस कंडीशन में ट्राइपेजियम का डायगोनल भी इक्वल हो जाएगा। ओके, ये आप ध्यान रखेंगे। लेकिन यहाँ पे कोई स्पेशल कंडीशन की बात नहीं की गई है, तो हम स्पेशल कंडीशन की बात नहीं करेंगे। जैसे ये हमारे पास मान लीजिए कि एक ट्राइपेजियम है और इसके ये नॉन पैरेलल साइड्स हैं, अगर ये दोनों इक्वल हो जाते हैं तो उस केस में इसका डायगोनल इक्वल हो जाएगा। ओके, ये आप ध्यान रखिएगा। तो अभी स्पेशल केस की बात नहीं की गई है। ओके, ये एक जनरल केस की बात की गई, तो जनरल केस में हम ट्राइपेजियम का डायगोनल इक्वल नहीं कंसिडर करेंगे। ओके, समझ में आ गया। तो ये ऑप्शन अपना नहीं होगा। तो यहाँ पे हमारा स्क्वायर, स्क्वायर किसी भी तरह का होगा उसका डायगोनल इक्वल ही होगा, समझ गए। तो ये अपना टिक द करेक्ट ऑप्शन हो गया और ये इंपॉर्टेंट है सब के सब, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखेंगे।
अब क्वेश्चन नंबर बी है answer the following questions. Okay, कहता है name two polygons whose diagonals bisect each other at right angles. Okay, वैसे दो पॉलीगॉन्स के नेम बताने हैं जिसके डायगोनल्स ना आ, कितने डिग्री पर इंटरसेक्ट बाइसेक्ट कर रहे हैं, 90 डिग्री पर, 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। ओके, तो पहला तो आप ये ले लीजिए, है ना, ये ले लीजिए आप, क्या है ये है आपका स्क्वायर, तो आपका पहला आंसर हो जाएगा स्क्वायर। ओके, और दूसरा यहाँ पे है, आ, टू पॉलीगॉन्स के नेम बताने हैं, तो ये आप देख लीजिए, ये अपना क्या है ना, ये रोम्बस है, तो इसका भी जो डायगोनल होता है ना वो अपना 90 डिग्री पर ही बाइसेक्ट करता है। ओके, तो आप रोम्बस भी यहाँ पे आप लिख दीजिए। ओके, तो स्क्वायर और रोम्बस दोनों का हम एग्जाम्पल यहाँ पे दे सकते हैं, समझ गए ना। फर्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इजी था, कह रहा है कि डायगोनल्स बाइसेक्ट कर रहे हो आ, 90 डिग्री पर राइट एंगल्स, तो यहाँ पे 90 डिग्री बनता है, किसमें, रोम्बस में भी और स्क्वायर में भी। ओके, क्लियर है। सेकेंड क्वेश्चन की बात करेंगे। B number, in a parallelogram A B C D if B is equal to 75 degree find the measure of angle C. तो चलिए मैं एक पैरेललोग्राम ड्रॉ कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ पे बना लिया है एक parallelogram A B C D, जो कि कहा गया है in a parallelogram A B C D angle B 75। तो मैंने बी को कितना ले लिया है, 75। अब हमसे क्या पूछा गया है, एंगल सी कितना है, ये एंगल कितना है, ये हमसे पूछा गया है। तो ये देखिए जो पैरेललोग्राम होता है ना उसका ऑपोजिट साइड पैरेलल होता है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है ना, बी ए बी पैरेलल है सी डी। ओके, तो हम क्या लिखेंगे, therefore angle B plus angle C equal to 180, है ना। क्यों होगा, सो आप जान रहे हैं इंटीरियर एंगल है, ओके, और सेम साइड के हैं, है ना, तो सेम साइड के इंटीरियर एंगल है। तो अभी है ना हमारे पास बी कितना है, 75 डिग्री, हम यहाँ पुट कर लेते हैं तो एंगल सी हम लोग को मिल जाएगा। तो एंगल सी हमको क्या मिल जाएगा, 180 डिग्री माइनस 75। तो आप देखिए आपको क्या मिलता है, आपको यहाँ से मिल जाता है 105, ओके, 105 डिग्री। तो एंगल सी आपको मिल गया 105। बस इतना ही आपको करना है, ओके, इतना ही आपको सॉल्व करके दिखाना है एग्जाम में, है ना। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और अगला क्वेश्चन सी हम नंबर हमारे पास क्या है, देखिए कहता है what is the measure of each exterior angle of a regular octagon. Okay, तो ऑक्टागोन मीन्स क्या हो गया, जिसमें 8 साइड्स हो। तो हम लोग पहले इसका मान लीजिए कि मैं रफ स्केच बना लेता हूँ यहाँ पर। तो मैं यहाँ पे बना लिया हूँ एक रफ फिगर किसका, ऑक्टागोन का। तो ऑक्टागोन में 8 साइड्स होते हैं। तो अभी हमको एक्सटीरियर एंगल निकालना है, मतलब ये बाहर का एंगल निकालना है। ओके, आप समझ रहे हैं ना। इसके लिए पहले हमको क्या करना पड़ेगा, ये इंटीरियर एंगल निकालना पड़ेगा। तो इंटीरियर एंगल निकालने के लिए मेरे पास फॉर्मूला है, और वो फॉर्मूला क्या है मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ।
इंटीरियर एंगल इक्वल टू हो जाएगा हमारे पास एन माइनस टू और into one eighty divide by N. Okay, ये अपना फॉर्मूला है। तो अभी देखिए हमारे पास एन क्या होगा ना, नंबर ऑफ साइड। तो यहाँ पे नंबर ऑफ साइड क्या होगा, एट। तो हम एट पुट कर लेते हैं, minus two into one eighty divide by ये कितना हो जाएगा हमारे पास एट। ओके, तो चलिए डिवाइड कर ले। यहाँ पे हमको सिक्स मिलेगा और ये वन एटी और डिवाइड बाय एट। तो हम डिवाइड करेंगे यहाँ पर थ्री से डिवाइड, टू से डिवाइड करिए थ्री मिलेगा और ये फोर, फोर से यहाँ पे डिवाइड कर लेंगे तो फोर फोर जा सिक्सटीन और फोर फाइव जा क्या हो गया, फोर फाइव जा ट्वेंटी। ओके, तो अभी हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमको क्या मिल जाता है, हमको मिल जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव फोर थ्री जा twelve plus one that is thirty. तो ये हो गया वन हंड्रेड एंड थर्टी फाइव। तो अभी आपने क्या देखा कि इसका इंटीरियर एंगल निकल गया। ओके, तो हम यहाँ पे लिखेंगे क्वेश्चन नंबर सी में, है ना, इंटीरियर एंगल। ओके, और ये हो गया हमारे पास one hundred and thirty five degree. Therefore, therefore each, okay, each, each exterior angle, है ना, बाहर का एंगल कितना होगा, तो हम सीधा सिंपल सा कर लेंगे 180 माइनस one hundred and thirty five degree. चलिए अभी हमको क्या मिल जाएगा, ये हमको मिल जाएगा 45 डिग्री। ओके, तो बड़े ही सिंपल वे में हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर लेते हैं। केवल ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, एक्सटीरियर एंगल, इंटीरियर एंगल का जो फॉर्मूला हमारे पास, इस फॉर्मूला के बारे में ना हम लोग पिछले वीडियोज में बात कर चुके हैं, है ना, वो पिछले वीडियोज में हम लोगों ने बात कर लिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, find the measure of X in each in the figure. Okay, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर डी में कहता है find the measure of X in the figure 11.33। Okay, तो ये फिगर अपना दिया हुआ है। तो अभी आप यहाँ पे ध्यान दीजिए कि ये जो है अपना एक एक्सटीरियर एंगल बना रहा है। ओके, तो जितने भी एक्सटीरियर एंगल्स होंगे किसी भी पॉलीगॉन का, वो सभी को ऐड कर देंगे तो हमको क्या मिलेगा, 360 मिलेगा। ओके, तो हम क्या लिखेंगे, फ्रॉम फिगर, है ना, फ्रॉम फिगर। तो फ्रॉम फिगर हम लिख दिए और फिगर का नाम भी आप दे सकते हैं यहाँ पे 11.33। Okay, from figure we have, हम क्या लिखेंगे, वी हैव, हमारे पास क्या है, तो जितने भी एंगल्स हैं सभी का सम कितना होने वाला है, वन, थ्री सिक्सटी। ओके, तो आइए हम लिखेंगे यहाँ पे सबसे पहले 80 डिग्री लिखेंगे, फिर लिखेंगे 65 डिग्री और फिर लिखते हैं 110 डिग्री और फिर x equal to three hundred and sixty. अब आप इसको सिंपल सा सॉल्व कर लीजिए।
तो चलिए हम लोग इसको ऐड कर लेते हैं। ओके, तो ऐड करने पर हमको क्या मिलेगा ना, ये तीनों को ऐड करेंगे तो हमको मिल जाएगा 255 डिग्री और प्लस में एक्स और इक्वल टू 360 डिग्री। ओके, तो अभी हम क्या कर लेते हैं ना, एक्स हमको निकालना है तो हम 360 माइनस 255 डिग्री कर लेते हैं। तो जब हम माइनस करेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा यहाँ पे 105 डिग्री मिल जाएगा आंसर। तो ये x का वैल्यू आ गया बड़े ही सिंपल वे में। ओके, कहता है next find the find each angle of a regular pentagon. तो आइए हम इसको भी सॉल्व करते हैं। तो हमको क्या निकालना है, ईच एंगल यानी एंगल निकालना है किसका, पेंटागोन का। तो हम अभी सेम फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे जो हमने सी नंबर पे अप्लाई किया था। तो हम यहाँ पे लिखेंगे each angle of a regular pentagon. तो हमारे पास पहले फॉर्मूला क्या है वो हम देख लें, N minus two into one eighty divide by two, okay sorry divide by N. तो यहाँ पे एन का वैल्यू हम क्या रखेंगे, फाइव रखेंगे। तो five minus two into one eighty divide by five. चलिए फाइव माइनस टू क्या हो गया, थ्री, ओके, और यहाँ पे इंटू कर लिए वन एट्टी और डिवाइड कर लिए फाइव से, तो फाइव से ये डिवाइड हो जाएगा, आप कर दीजिए, आपको क्या मिल जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन और यहाँ पे बच जाता है आपके पास थ्री, तो फाइव सिक्स जा थर्टी सिक्स। तो आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपको मिल जाएगा सिक्स, सिक्स थ्री जा eighteen, carry over one, three three जा nine plus one that is ten. तो ये हो गया one hundred and eight degree. Okay, ये क्या आ गया, each angle of a regular pentagon. तो इस तरह से हम लोग यहाँ पे सॉल्व कर लिए हैं क्वेश्चन नंबर वन को। So I hope this video lesson is helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.